Hello friend hello friends, welcome back to mind map literature. और आज से हम एलिजाबेथन एज के सबसे फेमस प्ले राइट William Shakespeare के सभी प्लेस की समरी स्टार्ट करने वाले हैं। William Shakespeare के जितने भी प्लेस जो नेट पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं, हम उनकी समरीज डिस्कस करेंगे और उनके एमसीक्यूज भी डिस्कस करेंगे। शेक्सपियर के प्लेस थ्री पार्ट में डिवाइड हैं, early plays, middle plays and later plays. तो हम अर्ली प्लेस से स्टार्ट करेंगे और आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत important play Taming of the Shrew. ये इनके अर्ली प्लेस में एक इंपॉर्टेंट प्ले है। तो हम पहले इनकी समरी डिस्कस करेंगे, फिर कुछ एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे इसी प्ले से रिलेटेड। सो स्टार्ट करते हैं। प्ले स्टार्ट होता है एक इंग्लिशमैन Christopher Sly से, जो एक tinker है। tinker मीन्स जो बर्तन बनाने वाले होते हैं। तो यहाँ का एक लोकल लॉर्ड है जो सोचता है कि Christopher Sly के साथ एक प्रैंक खेला जाए। तो जब क्रिस्टोफर सो रहा होता है तो वो उसे लॉर्ड के कपड़े पहना देता है और लाके महल के आलीशान बेड में सुला देता है और अपने सभी नौकरों से कहता है कि ऐसा बिहेव करना है कि ये क्रिस्टोफर एक लॉर्ड है और हम लोग सभी उसके सेवक हैं। ये लॉर्ड Christopher Sly के साथ प्रैंक इसलिए कर रहा है क्योंकि उसे पता है कि स्लाई की दिमागी हालत कुछ दिनों से ठीक नहीं है। तो स्लाई जब नींद से उठता है और ख़ुद को लॉर्ड के कपड़ों में देखता है और राजमहल के बेड में देखता है तो वो थोड़ा आश्चर्यचकित होता है। वो कहता है कि मैं यहाँ कैसे आ गया? तो नौकर लोग बोलते हैं कि आप तो लॉर्ड हैं यहाँ के। तो वो कहता है नहीं, मैं तो tinker हूँ। तो सब लोग कहते हैं कि नहीं, आप तो लॉर्ड हैं, आप tinker नहीं, एक लॉर्ड हैं। स्लाई को विश्वास तब होता है जब एक पेज उसकी वाइफ का भेष बदल के उसके सामने आती हैं। तब स्लाई सोचता है कि हाँ, मैं एक लॉर्ड हूँ और ये मेरी वाइफ है। अब वो लॉर्ड जो इसके साथ प्रैंक खेल रहा है वो कहता है कि आज आपके लिए एक प्ले का आयोजन हुआ है, ड्रामा का आयोजन, तो चलिए अपन प्ले देखते हैं। और ये प्ले है जिसका नाम है Taming of the Shrew. Play की स्टोरी स्टार्ट होती है जो एक स्टोरी है इटालियन सिटी पेडुआ की। इसमें एक यंग रिच मैन है जिसका नाम है लुसेंटियो और उसके दो सर्वेंट हैं, ट्रेनियो एंड बिंडेलियो। तो लुसेंटियो यूनिवर्सिटी जाता है पढ़ने के लिए। वहाँ पे ये एक लड़की को देखता है जिसका नाम है बियनका और पहली नज़र में उसको उससे प्यार हो जाता है। लेकिन बियनका से मैरिज करने के लिए लुसेंटियो के पास दो प्रॉब्लम्स हैं। पहली तो ये कि बियनका के पहले से दो स्यूटर हैं, ग्रैनिको एंड हॉर्टेंसियो। और दूसरी मेजर प्रॉब्लम ये है कि बियनका के फादर जो बैप्टिसा मिसोलो एक वेल्दी मैन है, उनकी ये शर्त है कि जब तक मेरी बड़ी बेटी कैथरीन की शादी नहीं हो जाती तब तक बियनका की शादी नहीं होगी। अब ये जो कैथरीन है ये बहुत रूड है, बहुत बड़बोली है, ये ना तो बड़ों का आदर करती है ना छोटों से प्यार करती है, और शायद इसी कारण इसकी शादी में इतनी प्रॉब्लम आ रही है। तो लुसेंटियो ये डिसाइड करता है कि वो बियनका के घर जाएगा लैटिन ट्यूटर बन के। अब हॉर्टेंसियो जो एक और स्यूटर है बियनका का, वो भी बियनका के घर आ जाता है म्यूज़िक टीचर का भेष बदल कर। लेकिन इन दोनों के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम है, कैथरीन की मैरिज। तो हॉर्टेंसियो का एक फ्रेंड है पेट्रोशियो जो वेरोना से आया है शादी करने के लिए, तो वो वेब तो वो बैप्टिसा के घर आता है और वो कहता है कि मैं आपकी बड़ी बेटी कैथरीन से शादी करूँगा। कैथरीन उसको बहुत बुरा भला बोलती है, उससे बहुत रूडली बात करती है, लेकिन पेट्रोशियो को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो ऐलान कर देता है कि संडे को मैं कैथरीन से शादी करूँगा। कैथरीन बहुत सरप्राइज़ होती है कि मैंने इसको इतना बुरा भला बोला, फिर भी ये मैरिज करने के लिए कैसे तैयार हो गया। अब शादी की सभी तैयारियां हो जाती हैं, संडे का दिन है शादी का, बहुत देर हो चुकी है, लेकिन पेट्रोशियो अभी तक नहीं आया। कैथरीन घबरा जाती है कि शायद पेट्रोशियो भी भाग गया, वो भी नहीं आएगा। लेकिन काफ़ी समय बाद पेट्रोशियो आता है, वो बहुत ही बुरी ड्रेस में और बेकार से घोड़े में आता है और कैथरीन से शादी करता है। कैथरीन से वो शादी करता है और फीस्ट भी ख़त्म नहीं हो पाती और वो कैथरीन से कहता है कि चलो अब हम वेरोना चलेंगे, क्योंकि अब तुम मेरी प्रॉपर्टी हो और मैं जो चाहूँगा वो वैसा करूँगा। और फीस्ट कंप्लीट नहीं हो पाती और कैथरीन को वेरोना ले जाता है। अब पेट्रोशियो कैथरीन को वेरोना ले जाता है और वहाँ पे इसे बहुत दिनों तक खाना नहीं देता, ना ही सोने देता। वो ये कहता है कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, कैसे तुम ये बेकार सा खाना खा सकती हो और बेकार से कपड़े में सो सकती हो, तो मैं ऐसा नहीं करने दूंगा, ना मैं तुमको खाना दूंगा ये बेकार, ना मैं तुम्हें सोने दूंगा। ये एक चाल है पेट्रोशियो की कैथरीन को सुधारने के लिए। अब यहाँ पेडुआ में ल्यूसेंटियो और हॉर्टेंसियो बियनका का दिल जीतने में लगे हैं, लेकिन बियनका को धीरे धीरे ल्यूसेंटियो से प्यार हो जाता है। तो हॉर्टेंसियो क्या करता है, एक रिच विडो से शादी करने का ऐलान कर देता है। अब बैप्टिसा मिनोला भी तैयार हो जाता है ल्यूसेंटियो से अपनी बेटी बियनका की शादी कराने के लिए। तो शादी का समारोह है, तो पेट्रोसियो कैथरीन से कहता है कि चलो हम पेडुआ चलेंगे। अब शादी का समारोह है और सब लोग ये देख के बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हैं कि कैथरीन के नेचर में बहुत ज़्यादा सुधार आया है। वो पहले के जैसे रूड नहीं है, सबसे बहुत प्यार से बात कर रही है, सबकी इज्जत कर रही, रिस्पेक्ट कर रही है। तो सब लोग ये समझ जाते हैं कि ये चेंजेस पेट्रोसियो के कारण आए हैं। अब यहाँ पे तीन नए ग्रूम्स हैं जिनकी अभी नई नई मैरिज हुई है, पेट्रोसियो, ल्यूसेंटियो एंड हॉर्टेंसियो। तो इनमें एक कंपटीशन होता है कि देखते हैं आप लोगों की वाइफ में से किसकी वाइफ सबसे ज़्यादा ओबीडियंट है जो अपने हस्बैंड की बात मानती है। तो इसमें बियनका और हॉर्टेंसियो की वाइफ हार जाती हैं और कैथरीन ये कंपटीशन जीत लेती है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा ओबीडियंट है अपने हस्बैंड की, और यहाँ पे प्ले ख़त्म हो जाता है। तो ये समरी थी Taming of the Shrew की। होप आप लोगों को समरी अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं जो इस प्ले से रिलेटेड आ सकते हैं या इम्पोर्टेंट हैं। First question, who becomes Bianca's music teacher? Gremio, Lucentio, Hortensio और Grumio? So the correct answer is Hortensio. Next question, how does Lucentio declare his love for Bianca? Through a clever music lesson, through a sonnet he leaves on her pillow, by whispering in her ear, through a Latin translation. So the right answer is, जैसे कि हमें पता है कि लुसेंटियो बियनका का लैटिन टीचर बन के आता है, तो वो बियनका का दिल लैटिन ट्रांसलेशन करके जीतता है। So the correct answer is through a Latin translation. Next question, where is most of the play set? Padua, Verona, Venice और Warwickshire? And the correct answer is Padua. Next question, how does Petruchio prevent Kate from eating after their marriage? He tells her she is too fat. He says that the food is not good enough for her. He simply forward her. He tells that the food is poisoned. तो पेट्रोसियो केट को खाना खाने से इसलिए मना करता है, वो कहता है कि ये खाना तुम्हारे लायक नहीं है। He says that the food is not good enough for you. Next question, what does Petruchio convince Kate to say about the sun? That it is black, that it is too dim, that it is cold, that it is moon. तो पेट्रोसियो कैथरीन के अंदर इतना डर भर देता है कि वो यहाँ तक मान जाती है कि सन मून है, that it is the moon. Next question, what is Christopher Sly's profession? Tinker, tailor, soldier, spy. तो क्रिस्टोफर स्लाई जिसके ऊपर प्रैंक किया जा रहा है उसका प्रोफेशन क्या है? So the right answer is tinker. Next question, who tricks Sly? A knight, a lord, a king, a priest. तो क्रिस्टोफर स्लाई के साथ प्रैंक कौन खेल रहा है?
And the correct answer is a local lord. Next question, whose wife is the first to answer the summons at the end of the play? Baptista's, Hortensio's, Petruchio's और लुसेंटियोस? तो आखिरी में कंपटीशन कौन जीतता है? पेट्रोसियो की wife. Next question, what is a shrew as defined by this play? A burrowing creature that often ruined Italian gardens, a chauvinistic and overbearing man, an ill-tempered and disobedient woman, an old man who tries to marry a young girl. And the correct answer is an ill-tempered and disobedient woman, and that is Katherine. So friends, आज के लिए बस इतना ही। If you like the video, please like, share and subscribe and stay connected to Mindmap Literature. Thank you.